तो ये है Computer लैब और यहाँ पे आधे ज़्यादा सिस्टम में पेंटियम प्रोसेसर लगे हुए हैं जो कि हम करने वाले हैं अपग्रेड। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे हमने ठीक कर दिए हैं और काफ़ी सारे अपग्रेड कर दिए हैं। तो हम लगाने वाले हैं लेनोवो का i5 six generation eight G B RAM के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं रैम हमारे पास है और जो एस एस डी है ऑलरेडी जितने भी पेंटियम प्रोसेसर लगे पड़े हैं उसमें हमने ऑलरेडी एस एस डी लगा रखे हैं, तो उनमें से रिप्लेस कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक दिखा देता हूँ जो भी इसके हार्डवेयर हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है पेंटियम प्रोसेसर लगा हुआ है फोर जी बी रैम के साथ है। तो इसी को हम अपग्रेड करने वाले हैं और यहाँ पे हमने कुछ अपग्रेड कर रखे हैं और इसमें विंडो डालने हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं जो लगा रहे हैं उसका मैं आपको हार्डवेयर दिखा देता हूँ। तो ये वाला सीपीयू लगा रहे हैं हम, जो कि लेनोवो टावर मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इंटेल i5 6th generation मिल जाता है जो कि एट जी बी के साथ हम लगा रहे हैं। तो चलिए इसके साथ मैं आपको एक सीपीयू अपग्रेड करके दिखाता हूँ और उसके साथ ही मैं आपको सीपीयू असेंबल करना बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हो। तो ये देख सकते हैं डुअल कोर हैं। तो चलिए इसको रिप्लेस करते हैं और इसको अपग्रेड करते हैं। तो इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि आप पुराने सिस्टम को नए सिस्टम से कैसे अपग्रेड कर सकते हैं, वो भी ए टू जेड। तो सबसे पहले आपको इसकी वायर निकाल लेनी है, जो जो वायर है इसकी वायर निकाल लेता हूँ मैं एक बार। तो वायर निकालने के लिए सबसे पहले जो भी आपका अगर सीपीयू चेंज करना है तो सीपीयू का जो बैक पैनल होता है तो सबसे पहले उसका स्क्रू आपको खोल लेना है और इसके बाद ढक्कन को हटा देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो पेंटियम प्रोसेसर लगा हुआ है, यहाँ पे दो हार्ड डिस्क लगी पड़ी है, एक लगी पड़ी है नॉर्मल और दूसरी लगी है एस एस डी। तो खाली इसमें से मैं S S D hard disk निकाल लेता हूँ और बाकी इसको साइड में रख देता हूँ उठा के। तो चलिए एस एस डी निकाल लेते हैं जो कि वन ट्वेंटी जी बी की लगी पड़ी है। और बाकी जितने भी पेंटियम है इनमें भी एस एस डी लगी पड़ी, तो मैंने इनमें से एस एस डी निकाल लिया है। तो जो हम लगाने वाले हैं ये हमारे पास ब्रांडेड लेनोवो का जो कि टावर है, सीपीयू टावर। तो चलिए इसको आप कैसे ओपन कर सकते हो, तो सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं जो इसका फ्रंट पैनल है, सबसे पहले फ्रंट वाला ढक्कन आपको ऐसे प्रेस करके निकाल लेना है। और इसके साथ जो आपका इसमें आपको रेड लाइन दिख रही होगी साइड में, तो इसको आपको पुश करना है, पुश करके आपको उसको खोल लेना है। तो यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे पूरा हमारा सीपीयू खुल चुका है और इस सीपीयू के अंदर यार इनबिल्ट हमें स्पीकर मिल जाता है, तो वो काफ़ी अच्छा है। और इसका जो हार्ड डिस्क है वो सबसे पहले आपको निकाल लेना है, क्योंकि सबसे पहले हार्ड डिस्क हार्ड डिस्क लगाएंगे, S S D hard disk और रैम लगाने वाले हैं।
चलिए सबसे पहले मैं आपको एक बार रैम दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एट जी बी रैम लगाने वाला हूँ जो कि डी डी आर फोर है। तो चलिए सबसे पहले रैम लगाते हैं। तो आपको सेम ऐसे ही रैम लगा लेना है, जो इसके खांचे होते हैं वो आपको मैच कर लेना है, अदरवाइज़ अगर आप उल्टा लगाएंगे तो आपका रैम वहीं पे फूक जाएगा। चलिए इसके बाद एस एस डी लगा लेते हैं। तो इसी के अंदर हमें दो वायर मिल जाते हैं, एक मिल जाती है साटा की और दूसरी मिल जाती है हार्ड डिस्क को पावर देने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है साटा और दूसरी वाली जो है वो है हार्ड डिस्क को पावर देने के लिए। तो दोनों को आपको कनेक्ट कर लेना है। और वीडियो आपको थोड़ी हिलती डुलती देख सकते हैं क्योंकि एक हाथ से मैं वर्क कर रहा हूँ, दूसरे हाथ से वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो इसके ढक्कन को आपको लगा दे लगा देना है। उसके बाद जो इसका फ्रंट ढक्कन है वो भी आपको लगा देना है। तो चलिए इसको पैक कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार मैं आपको इसका लुक दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं तो यार इसका लुक भी काफ़ी अच्छा और एक डिसेंट है। और पीछे का जो भी जितने पोर्ट है वो भी आप साथ में देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। तो सबसे पहले आपको वायर वायर लगा लेनी है, अभी मैं इंटरनेट वायर नहीं लगा रहा हूँ। तो सबसे पहले विंडो डालने के लिए आपके पास एक पेन ड्राइव होना चाहिए, जो कि मेरे पास एक पेन ड्राइव है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे आप अपने नए सिस्टम सीपीयू को ऑन करेंगे तो कुछ ऐसा आएगा। जो भी इसकी बायोस रहती है वो लॉक रहती है, तो उसको हमें अनेबल करना है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये मेरे पास बूटेबल पेन ड्राइव है जिसके अंदर Windows 10 डली हुई है। तो आपके पास अगर नहीं है तो आप मेरी वीडियो जाके देख सकते हैं और वहाँ से पेन ड्राइव को बूटेबल कर सकते हो। तो इसको पेन ड्राइव को आपको लगा लेना है। पेन ड्राइव लगाने के बाद आपको अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है या ऑन ऑफ कर लेना है। और जैसे आपका डिस्प्ले आता है तो आपको एफ ट्वेल्व प्रेस करना है, अगर आपका लेनोवो का है या डेल का है। अगर एच पी का है तो आपको एफ नाइन या एफ टेन प्रेस करना है। तो सबसे पहले एंटर सेटअप करेंगे, जो इसका बायोस है उसमें आपको चले जाना है। बायोस में जाने के बाद जो इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो आपको कर लेनी है, एफ नाइन प्रेस करके सेव कर देना है। उसके बाद आपको चले जाना है स्टार्टअप में। स्टार्टअप में जाके वहाँ कुछ ऑप्शन डिसेबल होते हैं उसको आपको अनेबल कर लेना है, जैसे सी एस एम हो गया, बूट मोड हो गया। अब बूट प्रायोरिटी में U U E F I first कर लेंगे। जो भी हमारा पेन ड्राइव है ना, तो सबसे पहले ऑन होते के साथ ही ये पेन ड्राइव हमारा बूट करेगा। इसको डी एस करने के बाद जैसे ही आपका डिस्प्ले आता है वैसे आपको बूट की प्रेस करनी है आपकी। तो सबसे पहले मैं एफ ट्वेल्व प्रेस करता हूँ जो मेरी बूट की है। डिस्प्ले आते के साथ ही आपको प्रेस करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा यू एस बी आ चुका है। तो सबसे पहले यू एस बी पे चले जाना है और इस पर आपको एंटर कर देना है। तो यहाँ पे हमारी विंडो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद आपको इंस्टॉल नाउ कर देना है।
और यहाँ पे I accept और नेक्स्ट कर देना है यहाँ पे। और यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, कस्टम कर देना है और यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे आपको जितनी भी ड्राइव है उन सबको डिलीट कर देना है और जो मेन ड्राइव है हमारी एक सौ ग्यारह जी बी की उसको आपको फॉर्मेट कर लेना है। और जिसमें भी आप विंडो डालना चाहते हैं उसको एक बार आप फॉर्मेट मान लें, देन उसके बाद आपको उसमें विंडो डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी फॉर्मेट मार दिया है। और जो अनलोकेटेड है उसको आपको न्यू करके बना लेना है और देन उसके बाद आपको विंडो डाल लेना है। तो सेम आपको ऐसे ही करना है। करने के बाद आपको जिसमें विंडो डालना है उसमें जाके आपको नेक्स्ट कर देना है। और यहाँ पे विंडो इंस्टॉल होनी हमारी स्टार्ट हो गई है। तो चलिए वीडियो को मैं थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। तो इतना होने के बाद आपको जो पेन ड्राइव है वो आपको निकाल लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरी पेन ड्राइव है मैं उसको निकाल लेता हूँ। अगर आप नहीं निकालते हो तो ये फिर से बूट होने लग जाएगा, मतलब विंडो फिर से डलने लग जाएगी। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। तो जैसे ही मतलब थोड़ा लेट मैंने पेन ड्राइव निकाला था, यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे हमारी फिर से विंडो डलने लग गई थी। तो इसको आपको कट कर देना अगर ऐसा आता है और पेन ड्राइव निकाल लेना है। जैसे आप पेन ड्राइव निकाले हुए जैसे आप पेन ड्राइव निकाल लोगे तो ऑटोमेटिक ही हार्ड डिस्क डिटेक्ट करेगा और वहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, ऑटोमेटिक ये सब कुछ अपने आप करेगा। तो यहाँ पे रीजन आपको सिलेक्ट कर लेता है, मैं कर लेता हूँ इंडिया। तो यहाँ पे इंडिया ये रहा। चलिए इस पर क्लिक करके यस कर देना है। इसके बाद आपको कीबोर्ड लेआउट सेलेक्ट कर लेना है, इंग्लिश इंडिया करके यस कर देना है। इसको स्किप कर देते हैं। और यहाँ पे आई डोंट हैव इंटरनेट, यहाँ पे कंटिन्यू लिमिटेड सेटअप के साथ चलेंगे। यहाँ पे आपको अपना पीसी नेम दे देना है। मैं अपना पीसी नेम डाल देता हूँ जो कि है सिस्टम नंबर सोलह। नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद जो भी आपको पासवर्ड रखना रख सकते हैं, अदरवाइज उसको ब्लैंक छोड़ के नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है आपको। यहाँ पे नोट नाउ. तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा विंडो कम्प्लीटली डल चुका है। इसके साथ आपको छोटे से चेंजेस कर लेना है। तो सबसे पहले आपको पर्सनलाइज में जाके थीम में चले जाना है। थीम में जाने के बाद यहाँ पे डेस्कटॉप आइकन पे चले जाना है। जैसे दिस पीसी हमारा नहीं आ रहा तो यहाँ से जितने भी आपको जो जो चाहिए वो उन पर टिक करके आप अप्लाई करके ओके कर देना आपको। तो यहाँ पे दिस पीसी आ चुका है।
तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।